हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके सेकंड एपिसोड में, जिसमें चर्चा करेंगे कुछ स्टॉक्स के बारे में। जो भी स्टॉक्स आपने नीचे कमेंट किए थे, जैसे आपको याद होगा हम हमने कल एपिसोड वन किया था और आप लोगों ने बहुत अच्छा उस पर प्यार दिया। ऑलमोस्ट 160 कमेंट आए थे। तो भाई 160 कमेंट के स्टॉक्स तो मैं नहीं ले पाऊँगा, मात्र पाँच या सात स्टॉक्स मैंने लिए जो ऑलरेडी मैंने आपको रिकमेंड किए थे। और आप नीचे कमेंट कर दीजिए, डेफिनेटली धीरे धीरे करके सभी स्टॉक्स के ऊपर हम वीडियो कवर करेंगे। एक या दो मिनट उसके ऊपर डिस्कशन कर लेंगे, चार्ट पैटर्न क्या बोल रहा है और हमें स्टॉक में क्या करना चाहिए। अगर आज के वीडियो में मैं आपका कमेंट नहीं ले पाऊँगा तो दिल से माफ़ी चाहूँगा, डेफिनेटली अगले एपिसोड में ले लूँगा, राइट। तो कमेंट करने में कंजूसी मत करना और हो सके तो वीडियो को शेयर कर देना जहाँ भी आपको करना है, ठीक। और लाइक पक्का करना। तो दोस्तों जिन लोगों को नाम समझ नहीं आएंगे स्टॉक्स के, मैं क्या करूँगा, स्टॉक्स के नाम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहाँ से चेकआउट कर लेना, राइट। आ, सबसे पहले स्टॉक की हम बात करते हैं विकास मल्टीकॉर्प यानी Vikaslife Care Share की। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये स्टॉक एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन के आसपास ट्रेड कर रहा है, मतलब एक आप बोल सकते हो ये रेजिस्टेंस बन चुका है। तीन बार टेस्ट किया इसने एंड तीन बार टेस्ट करने जा रहा है सपोर्ट। एक बार से यहाँ टेस्ट किया सपोर्ट, दूसरी बार, तीसरी बार डेफिनेटली यहाँ सपोर्ट ये स्टॉक ले सकता है। अगर ये सपोर्ट इस बार लेता है तो डेफिनेटली ये स्टॉक दोबारा से सपोर्ट लेने के बाद अपना ऊपर जा सकता है तीन रुपये पचास पैसे के आसपास टेस्ट करने दोबारा। तो अगर आप स्टॉक ने अगर आपने पोजीशन बना रखी है तो मैं बोलूँगा अगर स्टॉक इसके नीचे क्लोज करता है तो डेफिनेटली आप स्टॉक से एक बार हल्के हो सकते हो। अगर ये जब तक ये प्राइस इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है, मतलब इस सपोर्ट के ऊपर आप स्टॉक में बने रह सकते हो, राइट। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट करूंगा, एक बार प्लीज़ जो मैं आपको एडवाइस करता हूं वो एक जनरल व्यू होता है, आप प्लीज़ एक बार खुद की रिसर्च ऐड कर लिया करो, उसके बाद डबल कंफर्मेशन लेके ट्रेड इन्वेस्ट किया करो, राइट। लेके चलते हैं अगले स्टॉक के तरफ। दोस्तों स्टॉक का नाम बीसीजी है, राइट। स्टॉक का full form bright group com करके कुछ है, I think मैं गलत बोल रहा हूँ, ठीक है, आप गूगल कर लेना, बीसीजी करके एनएससी में कामकाज होता है इसका। तो दोस्तों ये स्टॉक भी हमने आपको आठ रुपये के लेवल में रिकमेंड किया था, जो अभी ऑलमोस्ट बाईस रुपये चल रहा है। एंड दोस्तों मुझे नीचे लोग पूछ रहे हैं सर स्टॉक में क्या करें। भाई अगर आपको आठ से बाईस वाली चीज़ होगी तो प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट करो, ठीक है। बाद में आप लोग जब ट्रैप हो जाते हो तो नीचे कमेंट करो सर मेरा पैसा फंस गया, राइट। फिर भी चलो मैं आपको एक गाइडेंस कर देता हूँ। नेक्स्ट जो रजिस्टर मुझे दिख रहा है स्टॉक का, मतलब जहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है गारंटीड नहीं है, लेकिन हाँ चार्ट के माध्यम से मुझे दिल लग रहा है ये स्टॉक यहाँ रजिस्ट्रेशन ले सकता है चौबीस रुपये के आसपास, चौबीस साढ़े चौबीस रुपये डेफिनेटली ये स्टॉक रजिस्ट्रेशन ले सकता है। तो डेफिनेटली क्यों क्यों क्योंकि स्टॉक का एक अच्छा खासा एक यू पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है और ये स्टॉक यहीं जाके कहीं रुक सकता है साढ़े चौबीस रुपये और पच्चीस रुपये के आसपास। तो डेफिनेटली इस लेवल्स को आप अपने नज़रों में रडार में रख सकते हो या प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, करना चाहते हो। सेवेंटी परसेंट सिक्सटी परसेंट के आसपास प्रॉफिट बुकिंग एक बार तो कर लो भाई, जब इतना अच्छा गेन स्टॉक में आपको मिल रहा है। बढ़ते हमारे तीसरे स्टॉक की तरफ जिसका नाम है चे, चे, Cheviot करके है, राइट। स्टॉक ने ऑलमोस्ट बहुत अच्छा आपको गेन दिया है, तीन सौ रुपये का आई थिंक इसने डिविडेंड भी दिया था अगर मैं गलत नहीं हूँ, राइट। और दोस्तों देखिए ये स्टॉक हमने आपको यहाँ का रिकमेंड किया था ग्यारह सौ रुपये और बारह सौ रुपये के लिए, इसमें ऑलमोस्ट उन्नीस सौ रुपये हो चुका है। एंड दोस्तों बिलीव मी ये स्टॉक अभी भी अच्छा है, बिलीव मी ये स्टॉक अभी भी अच्छा है। आर एस आई अभी नाइन्टी फोर के आसपास है, मतलब बहुत ऊपर जा चुका है। तो आप स्टॉक को नीचे गिरने का इंतजार कर सकते हो सत्रह सौ पैंतालीस, सत्रह सौ पचास। जिन व्यक्तियों को स्टॉक में दोबारा एंट्री करनी है, रिपीट आई रिपीट, जिन लोगों को दोबारा एंट्री करनी है स्टॉक में सत्रह सौ पचास रुपये के लेवल्स में दोबारा एंट्री कर सकते हो। ये रहा, ये लेवल्स मैंने आपके लिए मार्क कर लिया है। ये एक अच्छा एंट्री प्राइस है, इससे अच्छा एंट्री प्राइस मुझे नहीं लगता कि स्टॉक में होगा। यहाँ तो था, यहाँ अगर आप कर लेते तो सोने में सुहागा होता, लेकिन जिन्होंने स्टॉक को यहाँ बाय किया भाई भूल कर भी बेचना नहीं है, आपको एक स्टॉप लॉस लगाना है, स्टॉप लॉस ट्रेल करना है, उसको बोल, बोलते हैं स्टॉप लॉस ट्रेल करना। ग्यारह सौ सत्तानवे मतलब बारह सौ रुपये का आप स्टॉप लॉस लगाइए। अगर स्टॉक बारह सौ रुपये के नीचे जाता है daily I think weekly candle में, तो आप स्टॉक से एग्जिट कर सकते हो अगर आपने स्टॉक को यहाँ बाई किया है। और अगर आप स्टॉक को यहाँ बाई करने की सोच रहे हो तो ये स्टॉप लॉस लगाना बारह सौ रुपये का, ठीक है। पाँच सौ रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट आपको मैं बोल देना चाहता हूँ तो सुनो, टारगेट होंगे पाँच हज़ार रुपये के। अगर आप यहाँ बाई करते हो तो पाँच हज़ार रुपये के टारगेट रहेंगे, ठीक है। अगर आपने यहाँ बाई किया है तो तब भी आप इंतज़ार करो पाँच हज़ार रुपये के टारगेट के लिए। ये स्टॉक आपको पाँच हज़ार रुपये के टारगेट दिखा सकता है, क्योंकि मैंने कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस करी है, मुझे काफ़ी पसंद आई थी, इसलिए आपको रिकमेंड किया था, राइट। अगर मैं गलत नहीं तो आई थिंक ये बोनस भी देने वाला है, अगर मैं गलत नहीं तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो, ठीक। आगे लेके चलते चौथे स्टॉक की तरफ। ये कोई स्टॉक नहीं है, एक भाई ने नीचे कॉमेंट किया था, बहुत बेसिक रूल है भाई, लोगों को ये नहीं पता कि आर एस आई इंडिकेटर होता क्या है। तो भाई ये सेटिंग में अप्लाई करता हूँ, देख सकते हो ये रहा इंडिकेटर, यहाँ जाओगे, यहाँ पर स्टडीज़ में यहाँ जाओगे आपको इंडिकेटर मिल जाएगा आर एस आई, ठीक है। मैं पीरियड जो यूज़ करता हूँ तो चौदह का करता हूँ, जो होता है जो उसमें दिखता ही है वो करता हूँ। साथ में जो फील्ड रहती है मेरी क्लोजिंग रहती है अस्सी और बीस की, मैं डिफ़ॉल्ट सेटिंग यूज़ नहीं करता हूँ, सेवेंटी और तीस की होती है डिफ़ॉल्ट, मैं उसको अस्सी और बीस में कन्वर्ट कर देता हूँ। दोस्तों देखो अस्सी अस्सी का मतलब क्या होता है, अस्सी का मतलब है, यहाँ लिखा हुआ भी है, पढ़ सकते हो आप, ओवरबोट मतलब महंगा हो चुका है, एंड ओवरसोल्ड मतलब सस्ता हो चुका है। तो आपको करना क्या है, इनके बीच में स्टॉक को बाय करना है। बीच का मतलब पचास का जब आर एस आई हो तो एक्युमुलेट करना स्टार्ट करो, पचास के आसपास जब आर एस आई हो बाय करना स्टार्ट करो। और ओवरबोट का मतलब अस्सी में सेल करना स्टार्ट करो, सेल मतलब बेचना स्टार्ट करो, माल में प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट करो। और बीस का मतलब बहुत मंदी है स्टॉक में, उसको बाय करना स्टार्ट करो, ठीक है। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट है, धीरे धीरे करके आपको समझाऊंगा भाई, शायद आपको समझ नहीं आ पाएगा। अगर आपको समझना है इस तरीके से तो मैंने एक प्राइवेट क्लास रखी थी आर एस आई इंडिकेटर के ऊपर, ठीक है। हर संडे वो प्राइवेट क्लास होती है, इसलिए कहता हूँ वीडियोस को लाइक और शेयर कर दिया करो फेसबुक में, उसके बाद मैसेज कर दिया करो मुझे इंस्टाग्राम पर, ये छोटा सा इंस्टाग्राम चैनल है, या मुझे ट्विटर में मैसेज कर दो या मेल में मैसेज कर दो, राइट। उससे होगा क्या, जो जो भी आप स्क्रीनशॉट शेयर करने का मैसेज करोगे मैं आपको मेरे जो प्राइवेट क्लास होती है हर संडे ग्यारह बजे आपको लिंक्स प्रोवाइड करवा दूँगा। अभी तक क्लास तेरह हो चुकी है, I think thirteen हो चुकी है, चौदह होने वाली है परसों आई थिंक, परसों संडे को होने वाली है। तो डेफिनेटली आप क्लास को लिंक चाहिए आपको तो शेयर पक्का करना, ठीक है। बढ़ते हमारे अगले स्टॉक की तरफ, पाँचवें स्टॉक की तरफ, जिसका नाम है Gtl Infra. ये स्टॉक भी हमने आपको अस्सी नब्बे पैसे के आसपास रिकमेंड किया था, एक रुपये नब्बे पैसे चल रहा है, लगातार ऊपर जा रहा है। तो क्या करें भाई, प्रॉफिट बुक करो। हंड्रेड परसेंट का गेन मतलब profit booking, no no excuse भैया, प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट करो। And look look at R S I ninety two हो चुका है, मतलब प्रॉफ जब भी आर एस आई अस्सी के प्लस हो जाए स्टॉक को सेल करना ना कि बाय करना है। इस लॉजिक को समझ लो। आर एस I indicator जब भी अस्सी के ऊपर हो जाए बाय मत करना। बहुत लोग यही गलती करते हैं भाई, और नीचे कमेंट करके बोलते हैं सर आपने तो ये बोला था कि अगला बजाज फाइनेंस होगा। भाई बजाज फाइनेंस क्या एक दिन में बजाज फाइनेंस बन गया? बात को समझो, दस साल पंद्रह साल बीस साल लगते हैं किसी स्टॉक को ऊपर जाने में, ठीक है। अब लोगों को लगता है कि पी एम सी फिनकॉर्प चौंतीस पैसे से दो रुपये हो गया तो रोजाना अपर सर्किट लगाएगा। अरे भाई ऐसे नहीं होता है मार्केट में काम, राइट। आप थोड़ा प्रयास करो समझने का कि भैया बेसिक थंब रूल समझो कि स्टॉक को सस्ते में बाय करना है। अगर आप गलती कर रहे हो महंगे में बाय करने की तो मैं क्या करूँ, समझ रहे हो। अगर आपको लर्निंग करनी है, सीखना है, बेसिक सीखना है stock market का, तो आ जाओ, संडे को क्लास होती है, वहाँ बेसिक सिखाया जाता है। अब आपका बेसिक ही क्लियर नहीं है तो मैं क्या कर सकता हूँ, राइट। अब बात करते हैं अगले स्टॉक है रतन पावर। ये भी स्टॉक आपको दो रुपये के आसपास रिकमेंड किया था और यहाँ पर भी आपको रिकमेंड किया था, मतलब बताया था वीडियो के माध्यम से। एक जनरल व्यू होता है भाई, पैसा लगाना नहीं लगाना आपकी मर्जी, लॉस होगा आपका, प्रॉफिट होगा आपका, लेकिन ध्यान रखो मैं आपको एक एडवाइस कर सकता हूँ, वो मेरे हाथों में और आपके हाथों में है। दो परसेंट ऑफ योर कैपिटल, इससे ज़्यादा इन्वेस्ट मत करना, ये फॉलो कर लो, आपको कभी लॉस नहीं होगा। मतलब लॉस तो होना ही होना है, लेकिन आपको कभी दिक्कतें नहीं होगी। आपको जो पसीने आएंगे ना जब स्टॉक्स में आप पंच करोगे ट्रेड, आपको पसीने नहीं आएंगे और आपकी हार्ट बीट, ठीक है, आपका बीपी शुगर जो भी होता है वो बढ़ेगा घटेगा नहीं, अगर आपने ये ये फॉलो कर लिया। अब लोग करते क्या है, इसको दो परसेंट कभी सुनते नहीं है, इसको ट्वेंटी परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट तक लेके चले जाते हैं, कभी भी सौ सौ परसेंट तक लेके चले जाते हैं। यही सबसे बड़ी गल, गलती करते हैं और उसके बाद वो दूसरों को ब्लेम करते हैं, ठीक है। तो ब्लेमिंग ब्लेमिंग गेम खेलना बंद करो, ये रिस्क मैनेजमेंट अप्लाई करना स्टार्ट करो ज़िंदगी में, मतलब स्टॉक्स मार्केट में। दोस्तों ये मैंने क्या बोला था, जैसे चार रुपये पैंतालीस पैसे ब्रेक करेगा स्टॉक पागल होने वाला, मतलब बहुत बड़े टारगेट आपको दिखाने वाला। ऑलमोस्ट सभी के सभी स्टॉक में टारगेट मेरे अचीव हो चुके हैं, दो से आठ हो चुका है। अब नेक्स्ट रजिस्ट्रेशन स्टॉक का निकल के आता है नौ रुपये बीस पैसे। तो चाहो तो स्टॉक में धीरे धीरे करके बाय करना स्टार्ट नहीं करना है, प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट करना है, ठीक है। तो जैसे आपको पता है जेपी पावर, आर पावर सभी में स्टॉक्स में तेज़ी देखने को मिली पावर सेक्टर में खासकर। तो भाई प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट करो इन स्टॉक्स में, अदरवाइज बहुत बुरी तरीके से फंस जाओगे, बाद में मत बोलना कि क्यों नहीं बताया सर आपने, ठीक है। नौ रुपये उन्नीस पैसे के आसपास रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन एरिया है, तो प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर लो। अगला एक स्टॉक है हमारा Lloyd Steel करके, S L S एल एस आई एल करके N S C B S C दोनों में काम काज होता है। ये स्टॉक भी आपको हमने बहुत पहले रिकमेंड किया था, ठीक है। एंड स्टॉक अभी तीन रुपये अस्सी पैसे के आसपास रजिस्टर लेके नीचे गिर रहा है। ये स्टॉक हमने आपको एक रुपये के लिए एक रुपये पंद्रह पैसे, एक रुपये बीस पैसे के आसपास रिकमेंड किया था, ठीक। एंड दोस्तों देखिए स्टॉक एक रजिस्टर लेके नीचे गिरा है, ठीक है। अब स्टॉक का सपोर्ट क्या निकलता है, मैंने आपको सपोर्ट ड्रॉ कर लिया, दो रुपये के आसपास स्टॉक का सपोर्ट निकलता है। अब क्या स्टॉक का सपोर्ट एरिया के आसपास स्टॉक को बाय कर लो? बिल्कुल नहीं दोस्तों, जब तक एक अच्छा खासा प्राइस एक्शन और वॉल्यूम नहीं मिलता हम दो रुपये के आसपास स्टॉक को बाय नहीं करेंगे। तो वेट करो यहाँ पर एक सपोर्ट लेने का, कम से कम सात छः सात दिन अगर ये स्टॉक यहाँ सपोर्ट ले लेता है छः सात दिन, तो आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। अगर नहीं लेता है तो इग्नोर करना, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया एल एस आई एल मतलब Lloyd Steel करके स्टॉक का नाम था। ऑलमोस्ट दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग कर ली कर लेनी चाहिए थी आपको। मैंने बोला था आपको हंड्रेड बार बोला था बाय करो प्रॉफिट बुकिंग, अब लोग करते ही नहीं तो मैं क्या करूं, ठीक। अब नीचे गिर रहा है, डेफिनेटली नीचे गिरेगा, दो रुपये तक जाके रुकेगा, ठीक। तो भाई देख लो ये जो स्टॉक्स है मैंने आपके नीचे आपने कमेंट किए थे सबके सब स्टॉक्स हो चुके। अगर किसी का स्टॉक मैं नहीं ले पाऊँगा तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, आप नीचे कमेंट कर दीजिए। डेफिनेटली एपिसोड थ्री में जो कल दस बज के बीस मिनट के आसपास आ जाएगा मैं वहाँ पर ले लूँगा। अगर आप बड़े स्टॉक्स करोगे तो बड़े स्टॉक्स भी मैं लेना स्टार्ट करूँगा। अभी मैं उन्हीं स्टॉक्स को ले रहा हूँ जो मैंने आपको पहले रिकमेंड सजेस्ट किया था एक जनरल व्यू के लिए, ताकि अगर आपने स्टॉक में पैसा लगाया या नहीं लगाया तो आप उसको देख सको कि स्टॉक में क्या करना है, राइट। तो कुछ भी अच्छा लगा तो भाई लाइक कर देना, इससे मोटिवेशन मिलती है कि ऐसे एपिसोड आपके लेके आता रहूँ। और शेयर पक्का कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, ताकि दूसरे लोगों को, को ये वीडियो मिल सके, ठीक है। और साथ में शेयर करने के बाद मैसेज पक्का कर देना स्क्रीनशॉट में। अगर आपको प्राइवेट क्लास में आना है, बेसिक सीखने हैं stock market के, जो आपको सिर्फ stock market के कोर्स में नहीं मिलता पता चलता है, फ्री में भी आपको बतलाऊंगा, ठीक है। तो मर्जी आपकी, अगर आपको सीखना है आइए साथ में सीखेंगे, साथ में ग्रो करेंगे। तो मिलता हूँ कल दस बज के बीस मिनट पर। Bye bye, take care, good night.